नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान की सीरीज का पार्ट 103 है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक। दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है? तो दोस्तों आप बताएंगे क्लोरीन गैस। दोस्तों क्लोरीन गैस रंगहीन एवं गंधहीन नहीं होती। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं क्लोरीन गैस के बारे में। क्लोरीन हरे पीले रंग की एक तीखी और दम घोटने वाली गैस होती है। इस गैस के हरे पीले रंग के कारण इसका नाम क्लोरीन पड़ा है। दोस्तों क्लोरीन जो शब्द है यह ग्रीक भाषा के क्लोरोस से निकला है। किससे निकला है? यह ग्रीक भाषा के क्लोरोस से निकला है। दोस्तों क्लोरोस का अर्थ होता है ग्रीनिश येलो रंग। दोस्तों इसका इस्तेमाल ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, पीने के पानी को प्यूरिफाई करने में, कीटनाशक के रूप में तथा मस्टर्ड गैस बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, ग्लूकोमीटर के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों आप बताएंगे ग्लूकोमीटर के बारे में निम्नलिखित में से यह एक चिकित्सीय उपकरण है, यह कथन सही है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं ग्लूकोमीटर के बारे में। ग्लूकोमीटर एक चिकित्सीय उपकरण है, इसकी सहायता से ग्लूकोज की मात्रा ज्ञात की जाती है। दोस्तों डायबिटिक पेशेंट अपने शरीर में शर्करा की मात्रा को नियमित अंतराल पर जांच सकते हैं। इसके साथ ही इसका प्रयोग हाइपरग्लाइसीमिया यानी हाई ब्लड प्रेशर के स्तर को भी मापने में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन। दोस्तों प्रश्न नंबर तीन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो दोस्तों आप बताएंगे हाइड्रोजन गैस। दोस्तों हाइड्रोजन गैस जो होती है यह ग्रीन हाउस गैस नहीं होती। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं? दोस्तों यह गैसें ग्रह के वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। दोस्तों यह गैसें होती हैं carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon तथा वाटर वेपर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित एजेंटों में से कौन सा पेयजल की शुद्धिकरण के लिए अच्छा है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यह पेयजल के शुद्धिकरण के लिए अच्छा है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं? तो वे पदार्थ जो अन्य पदार्थों को ऑक्सीजन प्रदान करने की क्षमता रखते हैं वे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाते हैं। दोस्तों जैसे पोटेशियम परमैंगनेट, दोस्तों क्या होता है? पोटेशियम परमैंगनेट जो होता है ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों के एम एन ओ फोर। क्या दोस्तों? K M N O four potassium permanganate का फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, दोस्तों यह प्रश्न RAILWAY NTPC 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों पहला विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो दोस्तों आप बताएंगे पहला विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून 1974 में। कब दोस्तों? 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 6, निम्नलिखित में से बायोस का पूर्ण रूप है। तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से बायोस का पूर्ण रूप होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, यानी ऑप्शन भी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम इसका इस्तेमाल क्या होता था? दोस्तों आप बताएंगे इसका इस्तेमाल कंप्यूटर बूट करने की प्रक्रिया के दौरान हार्डवेयर प्रारंभ करने के लिए किया जाता है। दोस्तों इसको सिस्टम बायोस या रोम बायोस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है? दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस नामक रोग ये दोस्तों बोन्स यानी हड्डियों से संबंधित रोग होता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह एक हड्डी रोग होता है जिसमें फ्रैक्चर का खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस नामक रोग में बीएमडी यानी दोस्तों बोन मिनरल्स डेंसिटी जो होता है वो कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का दबाव होता है। तो दोस्तों आप बताएंगे ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का जो दबाव होता है वो बाहर की तुलना में अत्यधिक यानी ज़्यादा होता है। दोस्तों विमान के अंदर प्रेशर बाहरी प्रेशर की अपेक्षा अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से प्राप्त करती है। तो दोस्तों आप बताएंगे एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से क्या प्राप्त करती है? इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से गतिज ऊर्जा प्राप्त करती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से गतिज ऊर्जा प्राप्त करती है। किसी वस्तु में उसकी गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से आप बताएंगे मैंग्रोव वन आम प्रदान करते, यह कथन गलत है। दोस्तों मैंग्रोव वन जो होते हैं आम यानी मैंगो प्रदान नहीं करते। मैंग्रोव वन जो होते हैं यह जैव विविधता को बनाए रखते हैं तथा मैंग्रोव वन बाढ़ यानी फ्लड को रोकते हैं। दोस्तों शहरीकरण के कारण मैंग्रोव वन को अत्यधिक मात्रा में काटा गया जिससे ये नष्ट हो रहे हैं। दोस्तों मैंग्रोव वनस्पतियाँ कहाँ पाई जाती है? तो आप बताएंगे विषुवत रेखा के आसपास जहाँ जलवायु गर्म तथा नम होती है वहाँ पर दोस्तों मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह, जैव प्रौद्योगिकी या बायोटेक्नोलॉजी का तात्पर्य है। तो दोस्तों आप बताएंगे बायोटेक्नोलॉजी का तात्पर्य होता है औद्योगिक प्रक्रियाओं में सजीवों का उपयोग करना। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं बायोटेक्नोलॉजी के बारे में। Biotechnology is the science of applied biological process. दोस्तों इसमें आणविक विज्ञान, ऊतक संवर्धन, आनुवांशिक अभियांत्रिकी तथा प्लांट पैथोलॉजी आदि शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, निम्न में से कौन सा कोशिकांग कोशिका श्वसन के लिए उत्तरदायी है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से माइटोकॉन्ड्रिया। दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग होता है जो कि कोशिका श्वसन के लिए उत्तरदायी होता है। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों कोशिका में श्वसन की क्रिया का जो कार्यस्थल होता है माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। श्वसन एक प्रकार का कैटाबॉलिक क्रिया होती है। क्या होती है दोस्तों? श्वसन एक प्रकार का कैटाबॉलिक क्रिया होती है। दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। सबसे छोटी कोशिकांग कौन सी होती है? तो आप बताएंगे दोस्तों सबसे छोटी कोशिकांग होती है राइबोसोम तथा सबसे बड़ी कोशिकांग जो होती है क्लोरोप्लास्ट यानी दोस्तों हरित लवक को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में ऑक्सीजन उत्पादन का स्रोत क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में ऑक्सीजन उत्पादन का स्रोत जल यानी दोस्तों एच टू ओ होता है। ऑप्शन इसका भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, आतिशबाजी में चटक लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे स्ट्रांशियम के कारण आतिशबाजी में चटक लाल रंग उत्पन्न होता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों स्ट्रांशियम सल्फेट के कारण आसमानी रंग तथा स्ट्रांशियम कार्बोनेट के कारण पीला रंग उत्पन्न होता है, जबकि दोस्तों हरा रंग जो होता है वह बोरियम के कारण उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन विटामिन है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से राइबोफ्लेविन यह विटामिन होता है। ऑप्शन भी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन होता है। दोस्तों राइबोफ्लेविन यह आरबीसी के निर्माण में मददगार होता है तथा शिशुओं के ब्लड में बिलीरुबिन की मात्रा अधिक होने पर विटामिन बी टू यानी राइबोफ्लेविन दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह, दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह हमारा एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता? तो आप बताएंगे दोस्तों एमआरआई मशीन में निम्नलिखित में से मैग्नेटिक वेव्स यानी चुंबकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों एमआरआई की फुल फॉर्म क्या होती है? दोस्तों एमआरआई की फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। दोस्तों यह एक चिकित्सीय प्रणाली होती है जिसके द्वारा रोगी के शरीर का चित्रण जो होता है वह मैग्नेटिक रे के द्वारा प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, आकाश और समुद्र के नीलिमा को नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों आप बताएंगे आकाश और समुद्र के नीलिमा यानी ब्लूनेस को नापने के लिए दोस्तों साइनोमीटर का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों साइनोमीटर, दोस्तों ये साइनोमीटर जो होता है यह सियान तथा मीटर के योग से बना है। दोस्तों सियान का अर्थ होता है नीला। क्या होता है दोस्तों? सियान का अर्थ होता है नीला। दोस्तों यह ब्लूनेस यानी नीलिमा को नापने के लिए एक प्रकार का उपकरण होता है। विशेषकर दोस्तों नीले आकाश के रंग की तीव्रता का मापने में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह। दोस्तों प्रश्न नंबर अठारह हमारा, निम्नलिखित में से किसका परमाणु क्रमांक फास्फोरस की अपेक्षा अधिक है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से क्लोरीन का परमाणु क्रमांक फास्फोरस की अपेक्षा अधिक होता है। दोस्तों फास्फोरस का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो आप बताएंगे दोस्तों फास्फोरस का परमाणु क्रमांक पंद्रह होता है, जबकि दोस्तों क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह होता है। अगर दोस्तों बात करते हैं एल्युमिनियम के बारे में, तो दोस्तों एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक तेरह होता है, जबकि सिलिकॉन का दोस्तों परमाणु क्रमांक चौदह होता है। और दोस्तों मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक बारह होता है। तो दोस्तों आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, सबसे भारी धातु है। तो दोस्तों आप बताएंगे सबसे भारी धातु दोस्तों ओस्मियम को कहते हैं। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा दोस्तों ओस्मियम। यह धरती पर सबसे भारी धातु या कहें कि यह ज्ञात पदार्थों में सबसे भारी धातु ओस्मियम होती है। दोस्तों ओस्मियम को ओ एस के रूप में प्रदर्शित करते हैं तथा जो परमाणु क्रमांक होता है इसका दोस्तों ओस्मियम का परमाणु क्रमांक छिहत्तर होता है, जबकि इसका परमाणु भार जो होता है वन नाइन्टी होता है। दोस्तों इसका घनत्व कितना होता है? तो आप बताएंगे ओस्मियम का घनत्व होता है बाईस दशमलव पाँच नौ ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर क्यूब होता है। दोस्तों सबसे हल्की धातु कौन सी होगी? तो आप बताएंगे सबसे हल्की व सबसे कम घनत्व वाली धातु लिथियम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, निम्न में से कौन सी गैस धान के खेत के माध्यम से निकलती है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से मीथेन गैस, कौन सी दोस्तों? मीथेन गैस, यह धान के खेत के माध्यम से निकलती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मीथेन गैस क्या होती है? यह गंधहीन तथा रंगहीन गैस होती है। यह प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक होता है। दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। यह अल्केन श्रेणी का प्रथम तत्व होता है। दोस्तों इसका निर्माण कैसे करते हैं? तो आप बताएंगे मीथेन गैस का निर्माण दोस्तों सोडियम एसोटेट को सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा कैल्शियम ऑक्साइड के साथ गर्म करके मीथेन गैस बनाई जाती है। दोस्तों मीथेन गैस को मार्श गैस या दलदली गैस कहा जाता है। दो, दोस्तों आज के लिए आप सभी के लिए होमवर्क है। दोस्तों प्रश्न हमारा, सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? तो दोस्तों इसका सही जवाब आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों इस वीडियो के पीडीएफ आप SSC maker Telegram channel से प्राप्त कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।